और देखे ना सिर्फ बीजेपी ने बलकि थमाम अलग-अलग पाजियों ने भी चुनावों को लेकर अपनी तयारी शुरू कर दिया है। भारती जंता पार्टी को जंता ने इतना वहमत भरोसा किया। आखिर किया। देश के तमाम लोगों की जासूसी की क्या दूरुत थी। और फिर ये भारती जंता पार्टी ने कहा था कि वो किसान की आये दोबनी कर देंगे। और जिस तरह के काले कानून आए हैं इससे आये दोबनी नहीं होगी, किसानों की खेती बिख जाएगी, किसानों की बरबादी हो जाएगी और वजार के हाल पे किसान को छोड़ देंगे। और जहां तक सवाल COVID का है, क्या सरकार का जवाब ये हो सकता है कि आउसीजन की वज़े से किसी की म्रत्यू नहीं हुई। जान गई है, और इसलिए नहीं बता रही सरकार क्योंकि उसे कहीं न कहीं मदद करनी पड़े कि उनके परिवारों की अपने जी ये तीन मुद्वे हैं, क्योंकि सबसे बाद चुनाव जो देश में देखा जा रहा है, उत्तर प्रदेश पार्टी, सारी पार्टी इस और भारती जंता पार्टी को जंता ने इतना वहमत दिया भरोसा किया, आखिसका देश के तमाम लोगों की जासुसी की क्या दुरूत है, और फिर ये भारती जंता पार्टी ने कहा था कि वो किसान की आय दोबनी कर देंगे, और जिस तरह के काले कानून आये हैं, इससे आय दोबनी नहीं होगी, किसानों की खेती बिख जाएगी, किसानों की बरबादी हो जाएगी, और वजार के हाल पे किसान को छोड़ देंगे, और जहां तक सवाल COVID का है, क्या सरकार का जवाब ये हो सकता है, कि ऑक्सीजन की वजए से किसी की मृत्यू नहीं हुई, उत अपद से जान गई है, और इसलिए नहीं बता रही सरकार क्योंकि उसे कहीं नहीं मदद करनी पड़े कि उनके परिवारों, अपने जी ये पीन मुद्वे हैं, क्योंकि सबसे बड़ा चुनाव जो देश में देखा जा रहा है, वो उत्तर प्रदेश का है, सारी पार्टी समाजवादी पार्टी सभी वर्वों को जोड़ करकी आने वाले समय में, किस तरीके से हर वर्व के लोग जोड़ जाएं पार्टी से, हमारी विचाधारा से, उस पे काम करने जा रही है, वो उत्तर प्रदेश को आप सुन रहे थे, 2022 की तयारी एस्पी ने भी शुरू करती अखलेश यादो के और से कहा गया कि इस बार जनता बीजेपी को जवाब देगी और जो चुनाओ है वो मुद्दो परोगबार